अपने बुरे हलादों से उपर उठने के लिए एक सिस्टम फॉलो करना है यह ज़रूरे नहीं है अगर जो चीज हो रही है गलत हो रही है आप इसके खिलाफ स्टैंड अप कर सकते हो सिस्टम के खिलाफ जाकर सक्सेश होने वाली लव स्टोरी यह आज की मूवी की थीम है आज की मूवी बेटर डेज यह 2019 की मूवी है और यह एक चाइनिस मूवी है बहुत सारे मैसेज़े से मूवी देखर जाती है तो डारेकली शुरू करते है मूवी स्टार्ट होती है और न पासरूम का environment दिखाए गया है निना जो है अब school में है उनके एक बहुत बड़ी entrance exam चलने वाली होती है इसके लिए ये बहुत ही जादा prepare करते है इसके बाद हमें दिखता है कि इसके friend इसके साथ है ये इससे आज कुछ भी बोलने रही होती जब थोड़ी देर में इनकी छोट ले रहे होती है निना फिर उसके पास जाती है एक jacket उसका लेती है और उसको cover कर देती है बहुत सारी chats बहुत सारी बाते हम सुनते हैं कि उसने क्यों किया होगा उसने suicide क्यों की इसके बारे में सब 30 बच्चे बना रहे होती है निना के लिए entrance exam बहुत important होती है वो 5 बजे क्यों तुमारी friend थी अगर वो कुछ trouble में थी तो तुम हमें बता सकती हो क्या उसे कोई तंग कर रहा था निना बोलती है कि वो मेरी friend नहीं थी detective जैंग वा होता है जैंग इससी बुझता है कि वो अगर तुमारी friend नहीं थी तुमने उसे cure क्यों कर दिया निना कही थी है कि उ इसे बुली कर रही थी। और यही चीज अब neina के साथ भी होने वाली है। ना के फ्रेंड को ऐसा ब्लर्ट जब मिला था तो वहाँ वह बैट गई थी। पर नीना अब यहाँ नहीं बेटने वाली कर टीचर को पास बुलाती है। टीचरों में नीना और उसकी टीचर हमें दिखाई देते हैं टीचरों से कहते हैं कि मैं जो इस सिचुएशन हुए इसे हैंडल कर लूँगा पर तुमें भी अपने क्लासमेट से अच्छे परताओ करना है यानि कि इसका टीचर इसे ही बलेम कर रहा है कि ये अच्छी तरह के से अपने फ्रेंड से बाते नहीं करते होगी इसलिए इसके साथ ये सब हो रहा है जब एक कैंटिंग में लंज करने के लिए आती है तो वहां कुछ लड़किया आ जाती है इन लड़कियों की बॉस वाइला होती है वाइला इससे बात करती हो कहती है तुमारे लास्ट टेस्ट में स्कोर्स बहुत ही अच्छे थे ऐसा कैसे तुम कर रही हो तुम हमारे साथ स्टड़ी कर सकती हो हमें भी कुछ सिखा सकती हो वायला जो होती है यह already scholar होती है इन दोनों को मिलकर study करना चाहिए यह उसको बताती है पर वायला ही वह लड़की होती है जो नीना के friend को bully कर रही थी नीना उसे मना कर देती है इस group में से एक लड़की कहती है कि यह खुद को हम सब से better समझती है यह group फिर camera निकलता है और इसके photo लेना चाहता है नीना रिजिस्ट कर रही होती है पर फिर भी इसका photo ले ही लेती है नीना जब रात में घर आ रही होती है तो वो रस्ते से जाते जाती यह लड़की फिर से इसे घेर लेती है यह कहती ही कि पहले हम तुम्हें पसंद करते थे पर police से तुने आप बात किए तो हमें बहुत ही अलग लगाये यह तुम्हें नहीं करना चाहिए था उसे वज़ा कर लेते हैं उसे मारते और कहते हैं कि तुमने उन्हें क्या बता आया है निना फिर घर आते हुए में दिखती है उसकी मदर वहाँ आय हुई होती है निना के मदर illegal चीज़े बेचती है वो अलग शहर में रहती है अपनी बेटी को विजिट करती रहती है अगर वो यहाँ आकर रहे तो यह पकड़ी जा सकती है और उसकी बेटी के लिए भी dangerous हो सकता ह इसलिए अलग city में ही रहना पसंद करती है निना अपने मदर के बाल बनाते हुए उससे कहती है कि जब मैं entrance exam पास कर जाओंगे अच्छी university में चली जाओंगे बहुत सारे पैसे कमा कर हम अमारी situation change कर सकते हैं इन दोनों का यही एक hope होता है अच्छी life के लिए next day निना के test का result आता है वसे बहुत अच्छे marks मिलते हैं इसके school में ही के normal test है होती है जिन बच्चों के score खरावाते हैं इनको teacher कहते हैं कि अगर तुमने अब अच्छा study नहीं किया तुम्हारी पूरी life खराव हो जाएगी मेनत करनी है तुम्हें अभी करनी पड़ेगी हम द दूसरे से वो better है एक दूसरे को नीचा वो दिखाना चाहते है आज जब निना स्कूल से वापस आ रही होती है तो एक लड़के को बहुत सारे लड़के मार रहे है यह उससे दिखता है यह जो लड़का है यह हमारा main character है इसका नाम चाओ है चाओ को यह सब अब मार रहे हो करती हो तो इसे किस कर लो यह फिर जबरदस्ती इन दोनों से किस करवाते है चाओ जमेन पर गिरा होता है तो थोड़ी देर बाद ऊट जाता है और एक को बहुत जादा मार देता है सब लोग फिर वहाँ से चल जाते है नीना का जो mobile था वो टूट गया था निगस दिन जब रिपेर कर देता है चाओ से कहता है कि अगर तुम प्रोटेक्शन की जरूरत है तो मैं तुम्हें दे सकता हूँ नीना कहीती है कि तुम अपने आपका खैल नहीं रख सकते है वैसे भी मैं बहुत बड़ी यूनियोसिटी में जाने वाली हूँ मुझे तुमारी जरूरत नह कहते है चाओ उसे कहता है कि तुम बुली बन जाती हो या कोई और तुम है बुली करता है इस तरह से ही वर्ड चलता है तुम क्या हो इससे पता आता है कि नीना किसे को भी बुली नहीं कर सकते नीना जब घर जा रहे तो उसे प्रोटेक्शन देने के लिए इसके पीछी Оो चलता है घर जाते जाते एक जगा पर नीना के पोस्टर लगाया होते है नीना कुरुक है नीना लायर है यह सब वहां लिखा होता है चाओ यह देखता है और नीना यह सब पोस्टर निकालती है इस दिन जब यह स्कूल जाती है तो सब के मोबाइल पर यह पोस्टर भेज दिय जाते हैं इस दिन Nenah बहुती डिस्टब होती है और घर जा रहे होती है तब छाओ उसे पुछता है कि कहा जाना है वो कहती कि कहा भी मुझे लेकर चलो यह फिर सिटी में घुमते हैं उसके बाद वो उसके घर लेकर आता है यह दोनों खाना गरा खाते हैं चाओ Nenah से बुछ तुम्हारे लिए घटिया है चाओ का प्लाइस छोटा सा आता है और यहाँ अकेला ही रहता है तो यहाँ बहुत सारी मैस होती है नीना उसे गली का गुंडा समझती है और इसका थोड़ा सा भी रिस्पेक्ट नहीं करती है चाओ फिर उसे डराने के लिए उसे पकड़ लेता ह क्या अभी भी तुम्हें लगता है की मैं एक पंग हू कि तुम अभी डर नहीं रही हो इसके बाद नीना फिर घर चली जाती है नेगस दिन हॉली बॉल की फैक्टिस हमें दिखाए गई है यहाँ भी लायल है हॉली वर उसे हम मारकर फेकती है नीना यो बॉल पकेटती है औ कुछ जादा कर नहीं सकती है स्कूल के होस्पिटल में आती है वहाँ एक लड़का उसे मिलने के लिए आता है यह इसका एक फ्रेंड होता है यह उसे कहता है कि अगर तुम चाहो तो हम यह सब छोड़ कर यहां से चले जा सकते है इसे लाइक करता है उसके बाद बहुत सारे पैसे भी होते है यह नीना को कहता है कि तुम्हारे फ्रेंड के साथ जो हा यह तुम्हारे साथ नहीं होगा वो वीक थी, तुम स्ट्रॉंग हो नीना कहती है कि मैं भी उसकी थराई हूँ नीना फिर लाइला और उसका ग्रूप इन सब के बारे में पुलिस ओफिसर को बता देती है जैंग फिर हमें इन सब लड़कियों के इंटर्वी लेता हुआ दिखता है जब लाइला का इंटर्वी लेता है तो लाइला बहुत ही कॉन्फिटन्ट होती है जैंग इस पर शक कर आता है तो इसे कहती है कि उसका खुद का ये decision था हम लोग छोटी मूटी pranks एक दूसरे पर करते ही है ये जो decision था ये उसका था उसके marks अच्छे नहीं आ रहे थे उसी फिर से एक ये repeat नहीं करना था इसलिए इसने suicide कर ली इसकी suicide की वज़े से इसकी मदर को भी बहुत अच्छे पैसे मिल गए है थोड़ा साभी बुरा इससे नहीं लग रहा होता रात में फिर हमें देखता है कि जायंग और उसका superior ये दोनों dinner कर रहे होते है जायंग को उसका superior कहता है कि ये जो school की cases होती है ये बहुत complicated होती है जब principal के पास complaint आती है तो principal parents को बता देता है parents अपने बच्चे से पैर करती है तो बच्चों को भी पता चल जाता है यह वो बता रहा होता है कि अगर बच्चों को पता चल गया तो जादा bully वो करेंगे ये जो investigation है इस investigation से सही से कुछ भी निकल के नहीं आने वाला इसका कुछ conclusion नहीं निकलेगा Nixon में हमें दिखता है कि जैंग नीना से मिलने के लिए जाता है ये उसे गाड़ी में lift दे रहा होता है जैंग लैला के पास गया था उसके parents के पास गया था ये उसे बताता है लैला का जो parents होते हैं ये उसे बहुत ज़्यादा protect करते हैं ये अमेर होते हैं और ये समझते हैं कि उनकी daughter बहुत special है बाकि जो सब लोग है वो low life से हैं ये ज़्यादा कुछ matter नहीं करते हैं इसके घर में से इसे इस तरह की enforcement मिल रही है कि जब ये सब खतम हो जाएगा तो मैं adult बन जाओगी जब आप बड़े बन जाते हो तो सब चीज़े भूलने लग जाते हो पर मुझे ये नहीं पता कि बड़ा बनना कैसे है जायंगों से कहता है कि बड़े बनना इतना जादा मुश्किल नहीं है तुम्हें इसमें सिर्फ जम करना है इसके बाद तुम खुद ही सब figure out कर लोगी रात में नीना अपने मदर को call करती है तो उसे पताती है कि सब कुछ ठीक है अपनी मदर को कुछ पता चले ऐसा उसे नहीं लगता नीना college भी आप खतम हो रहा है जादा दीन तक उसे ये सब नहीं जेलना पड़ेगा जब वो अपने घर जा रही होती है ये सब लड़किया उसे घेर लेती है इसे मारने वाले होती है तो नीना आया से भागती है एक जगा पर चुप जाती है और उफिसर को call करती है पर ये लड़किया इसे छोड़कर चली गई है तो ये call पर कुछ भी नहीं बात करती है ये फिर जाएंग के पास आजाती है उसे कहती है क्या तु मुझे प्रोटेक्ट करोगे ये अकेली होती है तो जाएंग के घर पर ये सो जाती है निना के पास अपने प्रोटेक्शन के लिए पैसर नहीं होती है तो जाएंग एक नोटबुक लाता है इस नोटबुक पर निना को लिखने के लिए बोलता है कि वो उसका करजा उस पर है जब इन इस दिन स्कोल जाती है जो इसे प्रोटेक्ट करता है थोड़ा दूर ही खड़ा होता है ये एक साथ दिखा ही ने दे सकते है इसलिए ये सब वो करता है वायलाई को धमका कराता है उसे कहता है कि नीना से तुम दूर रहना अब हर रोज जाव उसे प्रोटेक करता है अब नेक सिन में हमें दिखता है कि Zao एक बार में होता है वहां वर फाइट हो रही हुती है और इसके boss नहीं से काम दिया होता है कि वहां के जो सब लोग है यह pocket नहीं मारने है यह और एक गायंग होती है तो इन दोनों में लड़ा हो जाती है नीना के classmen होती है नीना के पास आती है और कहती है कि मुझे भी वो लोग बुली करे है क्या तुम मुझे भी प्रोटेक कर सकती हो नीना उसे कहती है कि तुम मेरे साथ घर तक आ सकती हो नीना फेसे जाओ के पास आजाती है जाओ फाइट में था तो उसने बहुत जादा मार कही है उससे पुछती है कि क्या तुमें दर्थ हो रहा है, यह कहता है कि पहले होता था, अब नहीं हो रहा है, वो अपनी मदर के बारे में कहता है, मेरी मदर और मैं अकेला था, उसका एक बॉइफ्रेंड था, पर उसे जब मेरे बारे में पता चला, तो मुझे छोड़कर चली गई, यह दोनों जो है, यह बहुत ही अकेल है अब इसके बाद ये दोनों बहुत सारी चीज़े एक साथ करते हुए हमें दिखते है ये सीडी फिरते है एक्वारेम जाते है ये दोनों इक दूसरे से पैर करने लग जाते है चाव ने फ्रेंड के साथ हमें दिखाया गया है और उसे पूछ रहाता है कि अगर हम इंक लुटना पड़ेगा यानि कि चाव नीना की तरह कभी पैसे नहीं कम अपाएगा नीना का जो फ्यूचर है वो अगर अपना पात परस्यू करेगी तभी ये सही होगा ये दोनों रात में ब्रीच पर आयोए होते है नीना उसे कहती है कि चलो हम यहाँ से भाग कर चलते यह दोनों फिर डिसाइड करते है कि जब यह अपना इंट्रांस एक्जाम क्लियर कर लेगी बहुत अच्छा जौब इसे जब लगेगा तब यह दोनों एक साथ रहेंगे तब तक के लिए चाव उसे सब चीजों से प्रोटेक करने वाला है नेक्स दे हमें दिखता है कि चा चाहिए आज उसे नहीं मिलने वाला जो वायला और उसका गैंग होता है यह सब अप नीना को घेर लेते है यही से बहुत ही मारते है इसका फोटो भी निकालते है और इसे कहते है कि तुम अपने आपको क्या प्रिटी समझती हो लड़कों को भेज रही हो मुझे धमकानी के इसके फिर और निकालते है उसकी वीडियो ले लेते है नीना घर पर रो रही होती है जब चाह आता है और यह देखता है तो बहुत ज्यादा घुस्य में आ जाता है वह जाकर वायला को माय देने वाला होता है पर यह इसे रोक लीती है नीना के हेर्स भी उन्होंने कट कर द निना अकेला ना लगे तो इसलिए अपने हेर्स भी और कट करता है अब जो निना के इंटरांस एकजाम है इसका दिन आ चुका है चाओ से बेस्ट आप लग देता है और इंटरांस एकजाम देती है इसके बाद नेकसिन में हमें दिखता है कि वायलाय की डेड़ बॉड़ी तो गाड़ी यूज हुई थी यह चाओ की फ्रेंड की है पुलिस इसे पुछती है कि जब मर्डर हुआ था तब तुम कहा थे वो कहता है कि मैं हॉस्पिटल में था तुमारी कार कहा थी यह कहता है कि यह चोरी हो गई थी पुलिस कहते है कि तुमारी कार तो अब तुमारे पास है यानि कि कोई तुम्हारा जानने वाला ही था जो एक कार्ड लेकर चला गया था अब में फ्लाश बैक में दिखते हैं कि चाउ ने अपने फ्रेंड से गाड़ी ली थी उसे आस्पिटल में छोड़ दिया था उसे कहा था कि अगर तुम्हें कोई पूछे तुम सच सच इसका फ्रेंड सब कुछ सच डिर्कट दू को पता देता है वायला इने जो वीडियो ली थी ये जहांग को अब मिल जाती है इसमें और नीना को बुली कर रही थी तो नीना अब इस केस की प्राइन सस्पेक्ट बन जाती है नीना नहीं इसे मारा होगा ये सबको लग रहा ह चाहिए था, यह इसे बहुत ही फोर्स करते है कि वो कुछ बोल दे, पर यह कुछ भी नहीं कहती, चाओ भाग चुका है और उसे पुलिस पकड़ नहीं पाएगी, पर अब नीना को as a suspect उन्होंने पकड़ लिया है, तो चाओ के पास अब option नहीं रहता, वो अब पकड़ा जान है, वो नीना से मिलने के लिए आता है, उसे एक जगा परो लेकर जाता है, उसे कहता है कि पुलिस को बताना कि मैंने भी तुम्हें मोलेस्ट किया था, तुम्हारा और मेरा कोई भी relationship नहीं है, हम दोनों कभी एक दूसरे से नहीं मिले है, यह तुम पुलिस को बताना, नीना कि दीक में तुम्हें ऐसे नहीं छोड़ सकती, यह कहता है कि मैं माइनर हो, मुझे जादा खुछ सजा नहीं होगी, तुम्हें जब अच्छी जॉब लग जाएगी, तो हम फिर से मिलेंगे, पुलिस फिर निना पर सर्वीरी एंसर रखी रही होती है, तो अब वो चाओ को पकड़ लेते हैं, चाओ को क्वेशनिंग के लिए बुला जाता है, जो भी सबूत होते हैं, यह चाओ के खिलाफ होते हैं, टेट बॉड़ी भी जो थी, उस पर भी ट्रेस चाओ कही थे, चाओ फिर कनफेस कर देता है, चाओ कहता है कि मैं सिर्फ उससे धमकाना चाता था, जो एंट्रांस एज़ा मुसे देना है, इसमें भी वो बेट नहीं सकती है, अगर यह पकड़ी गई, यह फिर निना के पास आकर उसे अपलोजाइस करती है, यह इसके पास आकर गीड़ गीड़ा रही होती है, वायला उससे कहती है कि मैं तुम बहुत सारे पैसे भी दे सकत निना को गुस्सा आ जाता है, यह स्टेर केस पर होती है, निना फिर उसे धखा दे देती है, यह स्टेर केस से गिर कर, वही मर जाती है, अब निना को प्रोटेक्ट करने के लिए यह चाओ ने यह सब किया था, जांग को लगता है कि इन दोनों में रिलेशन्शिप है, तो ये सिकुरिटी कैमेरा चेक करता है जाएंग इसको प्रोटेक्शन देता था ये उसे पता चल जाता है ये क्या हुआ होगा ये भी हो गेस कर लेता है ये इन दोनों को तोड़ने की कोशिश करता है ये पुलिस ओफिसर चाओ को कहता है ये इन दोनों में दराय बना चाते है ये सब कुछ सच बताते है पर ये कुछ भी नहीं बोलते अपना जो statement होता है इस पर ये फ़म रहते है ये डिडिट्टू इन दोनों को एक दूसरे के आमने सामने भी लाता है पर ये एक दूसरे से कोई relation है इसा कुछ भी नहीं चताते जैंग की कोहर करों से बुछ थी है कि तुम तो पहले निना को बचाना चाते थे तुम अब ये सब क्यों कर रहे हो जैंग कहता है कि जो ब्लेम है वो चाव अकेला लेने वाला है अगर ऐसा हुआ तो निना अपने आपके साथ जी नहीं पाएगी वो बहुत ही गिल्टी महिसुस करी की और अपना लाइफ बरबात करतेगी इसके बाद चाव जेल में चला जाता है निना का स्कोर भी बहुत ही अच्छा था है इसके मदर बहुत ही खुश होती है या फिर निना से मिलने जैंग आता है उसे कॉंगरेचुलेशन्स करता है जैंग इससे कहता है कि तुम्हें मालूम है कि वो गिल्टी नहीं है पर फिर भी तुम्हारे सजा वो काट रहा है क्या तुम अब अपने साथ खुश रह सकोगी जाओ को फासी की सजा सुनाएं गई है वो मायना नहीं है उसने तुम्हें यही बतायोगा नीना फिर रोने लग जाती है जाएंग उसके पीछे ही आता है इसे मानने लग जाती है कहिती है क्यों तुम हमें अकेला नहीं छोड़ रहे क्यों तुम हमारे पीछे पड़े हो उससे समझाता है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है वो अभी भी ट्रायल में ही है पर वो बहुत सारे साल जेल में जा सकता है अब तुमने कनफेस कर दिया तो तुम दोनों की सेंटेंसिंग बहुत ही कम हो जाएगी थोड़ी सालों में तुम जेल से पाहर आ जाओगे निना फिर डिसाइड कर लेती है कि उसे सब कुछ सच बताना है निना चाव से मिलने के लिए जाती है अब हमें चाव और निना ये दोनों पुलिस के गाड़ी में दिखाए गए है चाव निना से पूछता है कि क्या तुम्हें डर लग रहा है वो कहती है कि मुझे पहले डर लग रहा था अब मुझे नहीं लग रहा यह अपने future को किस तरह से देख रहे है यह हमें इस scene से दिखता है यह पहले डर रहे थे पर अब यह नहीं डर रहे है यह scene और यह movie यह दोनों खतम हो जाते है पर हमें अब पता है कि jail से वापस आने के बाद नीना अब teacher बन चुकी है जिस तरह से bullying उसके साथ होई थी किसी और के साथ नहीं होने देगी movie के first में हमने देखा था यह लड़की को यह notice करती है जो लड़की उसके classroom में होती है इसकी bullying हो रही होती है तो इसे आप वो support करेगी नीना और चाओ यह दोनों एक दूसरे के साथ ही थे इन दोनों ने अपने लिए एक अच्छा सा future बना लिया है इस movie के जो सब scenarios थे यह बहुत ही dramatic थे पर एक बड़ा सा topic यह movie टच करती है इस movie में हमें दिखाया क्या है कि जो classroom के बच्चे होते हैं जो teachers होते हैं हमेशा एक दरार बना कर रखते हैं यह कहते हैं कि जो अच्छा perform करते हैं अच्छे marks लाते हैं यही life में कुछ अच्छा कर जाते हैं दूसरे जो सब हैं यह घटिया life जिने वाले हैं यह कोई भी अपने life के साथ अच्छा नहीं कर सकते हैं यह इस mentality में इन्हें रखते हैं जो इस classroom के बच्चे होते हैं यह दूसरे बच्चों को बुली करते हैं इनकि आगे वो जाना सके इसके लिए हमेशा उन्हें तकलिफ देते रहते हैं नीना भी इसी mentality का victim होती है नीना भी यही समझती हैं कि यह चाओ से better है चाओ के जो हलात थे वो खराब थे इसलिए यह सब वो कर रहा था इसमें इसकी कोई भी गलती नहीं थी जो competition की mentality होती है यह कुछी बच्चे इसमें पास होने वाले हैं मुवे में दिखता है कि 90 लाइक बच्चे इस entrance exam को देते हैं इसमें से सब तो पास नहीं होने वाले बहुत दिक गिने चुने बच्चे इस entrance exam में पास होगे और बाकी सब कुछल दिये जाएंगे नीना के लिए blame सिर्फ चाओ लेने वाला था क्याने की टीना superior है और वो inferior इस तरह से इन्होंने हमें gap दिखाया था लास्ट में हमें दिखता है कि जो blame था इन दोनों ने एक साथ लिया है अब पर एक दूसरे को उचा नीचा नहीं दिखाना चाहते यह movie एक message हमें दिखती है कोई superior नहीं होता और कोई inferior नहीं होता सब लोग अपनी life के साथ कुछ ना कुछ तो अच्छा करी लेते है लास्ट में इन दोनों ने अपने लिए future बना लिया है नीना जेल में गई थी पर वो इसके बाद भी teacher बन चुकी है इस world को एक ही तरीके से देखना यह कितना गलत है एक message यह movie हमें देती है यह video हम यही खतम करते है तो अगर आपको यह video अच्छा लगाओगा तो प्लीज इस video को लाइक कर दीजे इस तरह की बहुत सारी movies में लेकर आते रहे तो तो प्लीज इस channel को subscribe कर दीजे और बन इन्टोफिशन आइकोन में दबा दीजे यह आपको कोई movie मिस ना हो हम फिर से मिलेंगे और एक नई movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिये